आप में से काफ़ी लोगों ने अभी सुना होगा कि Delhi high court ने Bharati airtel के केस में एक फेवरेबल जजमेंट दिया है, जो Bharati airtel ने रिट पिटिशन फाइल करी थी अपने GSTR 3B के लिए। तो उन्होंने फेवरेबल जजमेंट देते हुए ये फाइनल जजमेंट दिया कि आप 3B मैनुअली रेक्टिफाई कर सकते हो जुलाई 17 से लेके सितंबर 17 से सितंबर 17 तक की आप GSTR 3B manually REVISE कर सकते हो, ऐसा उन्होंने फाइनल जजमेंट दिया। तो दोस्तों आज उसी पे अपन विस्तार से चर्चा करेंगे, क्या था उस जजमेंट में, क्या इश्यूज थे, क्या फैक्ट थे। आइए दोस्तों, मैं CA RAHUL GOYAL आज आपसे पूरी बात करूंगा उस जजमेंट के बारे में। लेकिन उस जजमेंट पे जाने से पहले दोस्तों हम बात करते हैं, अपने कॉन्स्टिट्यूशन में कुछ एक आर्टिकल्स दिए हैं जो उस जजमेंट में भी रेफर हुए, तो पहले उन आर्टिकल्स पे थोड़ी सी चर्चा करते हैं ताकि जब जजमेंट अपन डिस्कस करेंगे तो आप उसको लिंक कर पाओगे। तो दोस्तों एक आर्ट, ये सारे जो आर्टिकल मैं आपसे डिस्कस करने जा रहा हूँ वो उस जजमेंट में भी कहीं ना कहीं रेफर्ड है दोस्तों। एक आर्टिकल है आर्टिकल 226। ये आर्टिकल हाई कोर्ट को राइट देता है कि आप कोई भी ऑर्डर इशू कर सकते हो, इवन भारत सरकार को भी आप ऑर्डर दे सकते हो, कोई ऑर्डर इशू कर सकते हो। किस केस में? अगर कॉन्स्टिट्यूशन के पार्ट 3 में जो फंडामेंटल राइट्स दिए हुए हैं उनको एनफोर्स करने के लिए। अब पार्ट 3 में क्या फंडामेंटल राइट्स दिए हुए हैं जो इस ऑर्डर से रिलेटेड है, तो उसमें एक आता है आर्टिकल 14। वो आर्टिकल 14 आपको बोलता है इक्वलिटी बिफोर लॉ, कि लॉ में जो भी आपको प्रोटेक्शन दी गई है सिटीजन ऑफ इंडियन को, जो भी प्रोटेक्शन लॉ में दी गई है वो सारी उसको इक्वली मिलनी चाहिए, हर एक सिटीजन को मिलनी चाहिए दोस्तों। एक आर्टिकल है अपना आर्टिकल 265, वो बोलता है कि आप किसी से कोई सी भी तरह का टैक्स नहीं ले सकते हो जब, जब तक कि वो अथॉरिटी ऑफ लॉ नहीं हो, मतलब कि किसी एक्ट में अगर लिखी हुई नहीं है वो बात, तब तक आप किसी से किसी तरह का टैक्स नहीं ले सकते हो, ना उस पर इवन लगा भी नहीं सकते हो, कलेक्ट करना तो दूर की बात है। फिर एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल और है 300 ए, वो क्या बोलता है? वो ये बोलता है दोस्तों कि no person shall be deprived of his property save by authority of law. मतलब अथॉरिटी ऑफ लॉ में उसकी कोई प्रॉपर्टी दी हुई है, मतलब अथॉरिटी ऑफ लॉ में कुछ ऐसा कहा गया है कि ये उस पर्टिकुलर सिटीजन का राइट है, पर्टिकुलर सिटीजन को ये पर्टिकुलर चीज देनी चाहिए, तो आप उसको उस पर्टिकुलर चीज से वंचित नहीं कर सकते हो दोस्तों। अब ये चीज कैसे हुई Bharati airtel के केस में, यह आर्टिकल्स कैसे रिलेट हुए, एक एग्जांपल जैसे मैं बताता हूं कि आर्टिकल 300 में बोला कि no person shall be deprived of his property save by authority law. तो ये कैसे हुआ? पिटिशनर मतलब Bharati airtel को प्रिवेंट किया गया, रोका गया कि आपके जो मंथली जीएसटी रिटर्न है आप उसको उस मंथ में करेक्ट नहीं कर सकते हो और आपको एक्सेस टैक्स पेड नहीं किया जाए, दिया जाएगा। जबकि अथॉरिटी ऑफ लॉ में ऐसी कोई चीज थी नहीं। अथॉरिटी ऑफ लॉ में एक्ट जो शुरू में बना था उसमें तो ये था कि आप रिटर्न आपकी ठीक कर सकते हो, जबकि कोई Circular लाके बाद में आपने उसको इससे वंचित कर दिया, तो that was against article 300 A. तो आइए दोस्तों, पहले पूरा केस अपन शुरू से डिस्कस करते हैं, फिर उसका एनालाइज करते हैं कि क्या केस था और कैसे हमें, हमारे लिए ये बेनिफिशियल है दोस्तों। तो जो इश्यू इन्वॉल्व था दोस्तों, वो इश्यू ये इन्वॉल्व था कि एक Circular आया था ट्वेंटी सिक्स बटा twenty six by two thousand seventeen, उसमें ये कहा गया था कि आप GSTR 3B में अगर आपसे कोई गलती हुई है तो जिस महीने में आपने वो गलती नोटिस करी है उस महीने में आप उसको ठीक कर सकते हो। ये एक इश्यू था दोस्तों। इश्यू पे आप जाने से पहले इश्यू की बात अपन आगे करते हुए अपन जानते हैं फैक्ट ऑफ द केस क्या थे दोस्तों। तो इस केस के फैक्ट कुछ ऐसे थे दोस्तों कि जुलाई 17 से लेके सितंबर 17 में जब GSTR 3B Bharti airtel file कर रहा था तो उनसे कुछ गलतियां हुई दोस्तों। वो गलतियां क्या हुई दोस्तों? एक तो उन्होंने इनपुट कम लिया अपनी 3B में, जितना इनपुट उनको लेना चाहिए था उससे कम लिया। दूसरा, कुछ एक आउटपुट टैक्स लायबिलिटी उन्होंने ज्यादा शो कर दी कि पुराने टैक्स रिजीम के कुछ एक क्रेडिट्स नोट थे वो उन्होंने शो नहीं किए, जिससे उनकी टैक्स लायबिलिटी ज्यादा आ गई। ऐसे ही कुछ एक मिस्टेक उनसे और हुई GSTR 3B में, जिससे एक्चुअल इंपैक्ट क्या हुआ, वो एक्चुअल इंपैक्ट ये हुआ दोस्तों कि 923 करोड़ रुपए का उन्होंने टैक्स पे किया जुलाई 17 से लेके सितंबर 17 की 3B के थ्रू। अगर वो ये गलतियां नहीं करते तो वो टैक्स का पेमेंट नहीं करते कैश में, वो क्रेडिट उनके पास होता और क्रेडिट वो यूटिलाइज कर सकते थे। और ये गलती उनको कब पता चली? जब अक्टूबर 2018 में GSTR 2A operationalise हुआ, तब उन्होंने, उन्हें ये गलती पता चली। जब बिल टू बिल मैचिंग हुई तब उन्हें ये गलती पता चली कि भैया हमने आईटीसी जो है जुलाई 17 से लेके सितंबर 17 तक हमने गलत रिपोर्टिंग कर दी, अंडर रिपोर्टिंग कर दी। अब, अब क्या चाहता है पिटिशनर, Bharati airtel क्या चाहता है? वो चाहता है कि मैं अपनी रिटर्न करेक्ट कर दूं, जुलाई 17 से लेके सितंबर 17 की 3B में करेक्ट कर दूं, उसमें जो मेरा इनपुट बनता है वो मैं ले लूं, जितनी आउटपुट लायबिलिटी बनती है वो मैं दिखा दूं। लेकिन प्रोविजन ऑफ लॉ, अब कुछ एक जो सर्कुलर्स आए उन सर्कुलर्स की वजह से ऐसा कोई अब स्टेच्यूटरी प्रोविजन बचा ही नहीं कि वो अपनी रिटर्न्स को ठीक कर सके दोस्तों। तो रिटर्न ठीक नहीं करने की वजह से 923 करोड़ रुपए का जो कैश एक्सेस पेमेंट किया था वो उनके एक दोहरे संकट में फंस गए कि उन, उस 923 करोड़ रुपए का क्या होगा, मैं अगर इनपुट उसमें क्लेम नहीं कर सकता हूं तो वो मेरा एक्सेस पेमेंट हो गया, ना मुझे उसका रिफंड मिलने वाला है दोस्तों। तो इन सब इश्यू की वजह से Delhi high court में उन्होंने रिट पिटीशन फाइल करी दोस्तों। अब उस रिट पिटीशन में कुछ एक सर्कुलर डिस्कस हुए दोस्तों, वो सर्कुलर मैं आपके साथ पहले डिस्कस करना चाहता हूं। आपको ध्यान होगा दोस्तों, एक सर्कुलर आया था जुलाई सितंबर 17 में, जब जीएसटी शुरू में आया ही था। उस सर्कुलर के पेरा में, पेरा 6 में अपने से यह कहा गया था कि आप जब GSTR 3B भर रहे हो और GSTR 3B में अगर आपसे कुछ गलती हो जाती है, लेट्स एग्जांपल एक गलती अपन ले लेते हैं कि आईटीसी जो थी वो GSTR 3B में आपने कम क्लेम कर ली, लेकिन आपके पास ऑप्शन था दोस्तों जीएसटीआर 2 का, उस जीएसटीआर 2 के थ्रू आप सही आईटीसी ले सकते थे। ये सर्कुलर नंबर 7 ने आपको राइट दिया, ये एक तरीका बताया कि भैया GSTR 1, 2 और 3 का कॉन्सेप्ट था उसमें, 3B में आपको इनपुट ले लो, अगर कम ज्यादा होता है तो जीएसटीआर 2 में ठीक हो जाएगा और उसी मंथ वो चीज करेक्ट हो जाएगी दोस्तों। ये सर्कुलर 7 का पेरा 6 बोलता था दोस्तों। उसका उसी सेम सर्कुलर का पेरा 9 क्या बोलता था कि अगर आपने कोई चीज जो 3B में इनपुट कम ली है और आई और जीएसटीआर 2 में उसको ठीक कर दिया है, जीएसटीआर 2 में 3B के कंपैरिजन में ज्यादा है पर जीएसटीआर 2 में वो चीज करेक्ट है, तो जो फाइनल रिटर्न जीएसटीआर 3 होगी उसमें वो चीज रिफ्लेक्ट हो जाएगी, आपकी करेक्ट आईटीसी रिफ्लेक्ट हो जाएगी और आपका साइमल्टेनियसली जो आपने गलती करी थी जीएसटीआर 3B में कम इनपुट लेके या इवन ज्यादा इनपुट लेके, वो जीएसटीआर 2 के थ्रू जीएसटीआर 3 में आपकी करेक्ट हो जाएगी और करेक्ट लाइबिलिटी का आप पेमेंट कर देंगे जीएसटीआर 3B में। फॉर एग्जाम्पल आपको 3B में लेनी चाहिए थी 1000 की क्रेडिट, बट आपने ली 600 रुपए की क्रेडिट, तो आपने 400 रुपए से कम क्रेडिट ली। जब जीएसटीआर 2 में आप इनवॉइसेस एक्सेप्ट कर रहे थे सामने वाली आपके सप्लायर्स के, तब वहां आपको पता चला कि ये तो 1000 रुपए का क्रेडिट है और आपने जीएसटीआर 2 में वो 1000 रुपए का क्रेडिट ले लिया दोस्तों। अब जीएसटीआर 3 थी वो थी फाइनल पेमेंट की, आपके आउटपुट और इनपुट को मैच करते हुए, जीएसटीआर 1 और जीएसटीआर 2 को मैच करते हुए। तो जीएसटीआर 2 में आपने ली 1000 रुपए की क्रेडिट, तो जीएसटीआर 3B में जो आप पेमेंट करोगे, जीएसटीआर 3 में जो आप पेमेंट करोगे वो 1000 रुपए के क्रेडिट यूज करते हुए आप पेमेंट कर सकते हो। तो इस प्रकार सेम मंथ में आपकी वो गलती करेक्ट हो सकती थी दोस्तों। ये था जो शुरू में लॉ बना था, शुरू में जो एक्ट लिखा गया था, जो सेक्शन 37 से लेकर 43 तक जो बातें करी गई थी वो ये कंप्लीट ये बातें करी हुई थी GSTR 1, GSTR 2 और जीएसटीआर 3 के बारे में दोस्तों। लेकिन, लेकिन अब सामने आने लग गए टेक्निकल ग्लिचेज, साइट पे इश्यूज, जिसकी वजह से ये जीएसटीआर 2 और जीएसटीआर 3 प्रॉपरली वर्क ही नहीं कर पाए। अब जब ये प्रॉपरली वर्क नहीं कर पाए तो एक नया सर्कुलर लेके आ गए, सर्कुलर नंबर 26, जिसका पैरा 3.2 क्या बोलता था दोस्तों। पैरा 3.2 ने बोला कि भैया जीएसटीआर 2 और जीएसटीआर 3 को we are not operationalised yet, हम ऑपरेशनलाइज नहीं कर पाए हैं प्रॉपरली, तो we will kept in abeyance till such time these two returns are operationalised. जब तक ये प्रॉपरली ऑपरेशनलाइज नहीं हो जाएगी, हम इन फॉर्म्स को GSTR 2 और GSTR 3 और रिलेटेड प्रोविजन को अबेयंस में रख रहे हैं, मतलब कि हम इनको एक बार के लिए किसी फ्यूचर डेट, जो कि फ्यूचर डेट उन्होंने बताई नहीं, कि हम वहां तक उसको पोस्टपोन कर देते हैं दोस्तों। ये बोला फिर आप 3.2 में कि भैया GSTR 2 और GSTR 3 पोस्टपोन करने से क्या होगा, जो 3B में अगर आप कम इनपुट क्लेम कर रहे थे, जो कि हम GSTR 2 के थ्रू करेक्ट कर सकते थे और GSTR 3B में सही लाइबिलिटी का पेमेंट कर सकते थे या सही इनपुट यूज करके हम लाइबिलिटी का पेमेंट कर सकते थे, वो ऑप्शन हमारे पास से खत्म कर दिया उन्होंने दोस्तों। और साथ में पैरा 4 में क्या बोला कि 3B में आप करेक्शन अब कब कर सकते हो, क्योंकि पहले तो हमारे पास ऑप्शन था कि हम 2 और 3 में कर सकते थे, पर जब 2 और 3 इन्होंने सेट असाइड कर दी, साइड में रख दी एक बार के लिए, तो अब 3B का क्या होगा, 3B में कुछ गलती हमसे हो गई है उसका क्या होगा, क्योंकि ये तो सर्कुलर लेके आए दिसंबर 17 में, तो दिसंबर 17 तक, अ, 29 दिसंबर को सर्कुलर लेके आए, <clears throat> तो 28 दिसंबर तक हमने कोई रिटर्न फाइल कर दी 3B, उसमें हमसे गलती हो गई, जो हमें पता था कि हम 2 और 3 में सही कर सकते हैं, तो 29 तारीख के बाद क्या होगा उसका। तो सरकार ने पैराग्राफ 4 के थ्रू बोला कि भैया जिस महीने आपको वो गलती नजर आती है कि मैंने 3B में किसी पर्टिकुलर मंथ की 3B में कोई गलती करी है और जिस महीने आपको वो गलती नजर आई, जैसे कि मान लो जुलाई सत-, Bharati airtel के केस में जुलाई 17 से लेके सितंबर 17 में आपने गलती करी और मेरे को मान लो 4 महीने बाद पता चलता है, जनवरी 18 में पता चलता है कि मैंने उन 3 महीनों की रिटर्न में गलती करी थी, तो मैं उस पर्टिकुलर मंथ में जिस मंथ में मुझे पता चलता है उसमें मैं उसको करेक्ट कर सकता हूँ। ये बोला दोस्तों सर्कुलर ने। सर्कुलर ने ये कहीं नहीं बोला कि आप जिस महीने की गलती है उस महीने में ठीक कर लो, जबकि स्टैट्यूटरी जो शुरू में अपने को पावर दिया गया था, जो सर्कुलर 7 में भी था और एक्ट में भी लिखी हुई ये चीज कि भैया जिस मंथ में आपसे गलती हुई है उस मंथ के रिटर्न में आप वो परफेक्टली सही कर सकते हो GSTR 2 और GSTR 3 के ल-, द्वारा, जबकि सर्कुलर 9 ने आपसे ये राइट अब छीन लिया दोस्तों। इसकी वजह से क्या हुआ, उनके 923 करोड़ रुपए अटक गए दोस्तों। जब उन्हें अक्टूबर 18 में पता चला, अब अक्टूबर 18 में पता चला तो सर्कुलर 26 के हिसाब से वो क्या कर सकते थे, वो अक्टूबर 18 के 3B में वो इनपुट क्लेम कर सकते थे Bharati airtel, बट वो इनपुट क्लेम करने से होता क्या, इनपुट तो वो क्लेम कर लेते बट वो उनका पैसा क्रेडिट लेजर में अटक जाता, जो उनको चाहिए था रिफंड वो शायद हो सकता था रिफंड फाइल नहीं कर सकते थे उसका, जो एक्सेस उन्होंने कैश में पेमेंट कर दिया था इनपुट का 923 करोड़ रुपए का। अगर वो 923 करोड़ रुपए जुलाई 17 से लेके सितंबर 17 की ही रिटर्न में अगर वो क्लेम कर सकते हैं तो वो जो एक्सेस पेमेंट किया था 923 करोड़ रुपए का वो उनको 100% रिफंड मिल जाएगा दोस्तों। अब सेम मंथ की मैं करेक्ट नहीं करने से जिस मंथ में मैं नोटिस कर रहा हूं उस मंथ में मैं अगर करेक्ट करता हूं तो उस मंथ में मैं इनपुट ले सकता हूं, रिफंड तो मैं ले ही नहीं पाऊंगा। ये इश्यूज थे। तो पिटिशनर ने, Bharati airtel ने ये सारे इश्यू अपने उस रिट पिटिशन में डाले। एक एक इश्यू मैं आपको वापस एक एक बार बताता हूं। पहला उन्होंने बोला कि भैया कि आपने हमसे जो राइट छीन लिया, आप हमें अलाउ नहीं कर रहे, क्या अलाउ नहीं कर रहे कि जिस महीने की रिटर्न है उसी महीने में हम उसको ठीक कर दें, वो बिल्कुल भी रेशनल नहीं है। ये जो आपकी चीज है, नेक्स्ट कंटेंशन दिया कि ये जो आप Circular लेके आए हो that is contrary to the statutory scheme of CGST act which provide the data filled by a registered person will be validated in the month itself and thereafter any unmatched details to be rectified in the month in which it is notified. कि भैया स्टैट्यूटरी प्रोविजन है, सीजीएसटी एक्ट ने क्या राइट दिया था कि जिस महीने में हम डेटा डाल रहे हैं 3B में, हम GSTR 2 में उसको वैलिडेट कर सकते हैं, मैच मिसमैच कर सकते हैं, हम उसको अल्टर मॉडिफाई कर सकते हैं, सारे राइट दिए थे, वो सारे राइट आपने हमसे छीन लिए। उसके बाद आप Circular 26/2026 जो है वो ultra vires to the provision of act है because of these things. फिर आर्टिकल 300 ए जो हमने शुरू में बात करा उसकी उन्होंने बात करी कि you can not deprived a person from his property save by authority of law, कि जो अथॉरिटी ऑफ लॉ में कुछ कहा गया है आप वो प्रॉपर्टी उससे नहीं छीन सकते हो। फिर उन्होंने सेक्शन 37 से लेके 43 का हवाला दिया, उसमें उन्होंने वापस वही चीज बोली कि इन सेक्शन 37 43 में क्या थी, एक फाइलिंग की स्कीम थी कि आउटवर्ड सप्लाई की एक रिटर्न होगी, इनवर्ड सप्लाई की एक रिटर्न होगी, और इनमें आप आईटीसी अवेल टैक्स पेड ये सब चीजें जाएँगी। तो स्टैट्यूटरी राइट था पिटिशनर के पास कि वो नेसेसरी काम कर सके, ये उसका राइट था, लेकिन ये अब उसका राइट आपने उससे छीन लिया है। ये क्यों छीन लिया है? Because of government's inability, government's inability to run IT system as per the act structure, resulting in a delay in operationalize of GSTR 2A। कि गवर्नमेंट की इनेबिलिटी थी उसमें कि आप आईटी सिस्टम प्रॉपर्ली रन नहीं कर पाए। किस हिसाब से रन नहीं कर पाए कि एक्ट में जो चीजें दी गई थी GSTR 1 2 3, वो आप आपके जो आईटी सिस्टम है उस पर आप रन नहीं कर पाए। क्या इसकी वजह से एक असीसी को कानून में जो एक्ट दिए गए, कानून में जो राइट दिए हैं उससे तो आप उसको वंचित नहीं कर सकते हो। और राइट क्या था कानून में, अगर मैं फिर से रिवाइज करूँ, वो राइट ये था कि जिस मंथ में गलती हुई है उसी मंथ में मैं उसको करेक्ट कर सकता हूँ। उसके अलावा उसके अलावा पिटिशनर का क्या कंटेंट था कि मेरे से गलती क्यों हुई, उसका भी उन्होंने प्रॉपर वैलिड रीजन दिया। उन्होंने बोला कि भाई आप 1 जुलाई 2017 से नया एक्ट लेके आए, मान गए हम आपकी बात, नया लॉ आपने एनफोर्स किया, हमारे 29 स्टेट में और 7 यूनियन टेरिटरी में 50 से ज्यादा रजिस्ट्रेशन है जीएसटी के, क्योंकि पहले सेंट्रलाइज था, अब आपने कर दिया state wise. Numerous amount of compliance of data था, बहुत सारा हमारा डेटा था, उन सारा डेटा को कंपाइल करके इतनी सारी रिटर्न भरना एंड ऑल करना, तो वहाँ पे थोड़ा बहुत तो चांसेस हो सकता है गलती का, और वो गलती हमसे हुई और वो गलती हम ठीक भी कर सकते थे अगर GSTR 2 और GSTR 3 होती तो। फिर आप रूल 61(5 आपने जो इंट्रोड्यूस किया GSTR 3B का, उसमें आपने GSTR 2 और GSTR 3 को साइड में रख दिया, पहले तो ऑपरेशनल बनाया, बाद में उसको साइड में रख दिया।
साथ में उन्होंने कुछ एक केस लॉ भी डिस्कस किए, जिसमें से एक था APP and company chartered accountant versus union of India. उसमें क्या हेल्ड हुआ था? उसमें ये हेल्ड हुआ था कि भैया GSTR 3B कोई रिटर्न नहीं थी, वो एक समरी टेम्पररी फैसिलिटी थी अंडर सेक्शन 39, जिससे आप उसको परमानेंट रिटर्न बना रहे हो। ये सारे कंटेंशन उन्होंने दिए। अगर नट सेल में कहूं, अगर इसका क्रक्स निकाले तो पिटिशन का क्या कंटेंशन था कि भैया हमारा राइट था कि जिस महीने गलती होती है उस महीने में हम उसको ठीक करें, और वो किसके थ्रू हो सकती थी, GSTR 1, 2 एंड 3। फिर आप एक नया Circular लेके आते हो Circular 26, उसमें बोलते हो कि 2 और 3 अभी है ही नहीं, we will kept them till, uh, kept them abeyance, और पता नहीं किस कब तक हम उसको अबेंस पे रखेंगे। तो वो जब Circular आया उसके पहले उस दिन तक जो हमने रिटर्न गलत फाइल कर दी थी, हम सोच रहे थे कि हम GSTR 2 और 3 में उसको करेक्ट कर सकते हैं, तो उन रिटर्न्स का क्या होगा? आपने हमारा जो एक्ट में राइट दिया था, लॉ में जो हमें प्रॉपर्टी दी गई थी, उसी राइट से आप हमें वंचित कर रहे हो। ये सारे कंटेंशन, कंटेंशंस पिटिशनर Bharati airtel ने दिए दोस्तों। ये सब बातों का ध्यान रखते हुए कोर्ट ने फाइनल ऑब्जर्वेशन दी कि जो Bharati airtel पिटिशनर ने बातें कही हैं दे आर ऑल करेक्ट, कि आपको स्टैट्यूटरी प्रोविजन में एक राइट था, एक फैसिलिटी थी आईटीसी अवेल्ड करने की, रिटर्न कैसे करेक्ट करने की, किस मंथ में करेक्ट करने की। आपका आईटी सिस्टम ठीक से चला नहीं, एक्ट में 2 और 3 ऑपरेशनलाइज होनी चाहिए थी, वो आपने करी भी, लेकिन आपका जब रिटर्न सिस्टम ठीक नहीं चला तो आपने उसको साइड में कर दिया। तो और बोला साथ में कि आपका जो पैरा 4 है 26/26 का Circular का, जिसमें बोला गया कि भैया 3B में आप उसी मंथ में जिसमें आप नोटिस कर रहे हो गलती, उस मंथ में आप ठीक कर सकते हो, that is contrary to the provision of law. मेरे, मैंने एक वीडियो शेयर किया था पहले, अभी कुछ दिन पहले, वो आई बटन में भी आपको दिख जाएगा, जिसमें मैंने रूल 36(4 की बात करी थी कि वो वैलिड है या नहीं है। दूसरा, अगर टू ए में इनपुट नहीं आ रहा तो उसका रिफंड ले सकते हैं नहीं ले सकते हैं, उसमें भी मैंने कुछ एक केस लॉ डिस्कस किए हैं दोस्तों, जो बोलते हैं कि अगर Circular कॉन्ट्रेरी है किसी प्रोविजन ऑफ लॉ के तो वो Circular नल एंड वॉइड हो जाएगा। उनमें से कुछ एक केस लॉज इस Delhi High Court में भी डिस्कस हुए थे दोस्तों, तो आप वो पूरा वीडियो ऊपर लिंक आई बटन में वो दिया हुआ है, वो वीडियो भी आप पूरा देख सकते हो, और डिस्क्रिप्शन में मैंने उसके लिंक दी हुई है, आप वो वीडियो भी देख सकते हो। उसमें आपको बहुत क्लियरली, बहुत ही क्लियरली आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी कि अगर कोई Circular कॉन्ट्रेरी है एक्ट के तो वो वैलिड, वो वैलिड नहीं होगा, दैट इज वॉइड एब इनिशियो हो जाएगा। सेम चीज Delhi High Court ने बोली अपने इस जजमेंट में कि भैया आपका पैरा 4 जो Circular 26/26 का पैरा 4 है वो contrary to the provision of law है, इसलिए वो वैलिड ही नहीं है। इसलिए उन्होंने फाइनल ऑब्जर्वेशन दी कि असीसी को, असीसी की उन्होंने रिट पिटीशन एक्सेप्ट करी और बोला कि भैया आप थ्री बी मैनुअली फाइल कर सकते हो, करेक्ट कर सकते हो। ये उनको उन्होंने कोर्ट ने एब्जॉर्ब किया और उनको ये राइट दे दिया दोस्तों।
तो इस प्रकार ये एक बहुत ही वेलकमिंग डिसीजन आया Delhi high court का। पूरा आप I believe आपको ये पूरा एनालिसिस आपको समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हो दोस्तों, हम पूरी कोशिश करेंगे उसको क्लियर करने की। फाइनल जो हमारा टेक अवे ये है कि डेफिनेटली अब आप लोगों का ये क्वेश्चन आ रहा होगा क्या क्या सारे एसईसी जिनसे थ्री बी में गलती हुई थी वो ऐसा कर सकते हैं, इस डिसीजन से हमें क्या फायदा होगा, डेफिनेटली आपका ये क्वेश्चन होगा। तो पहली चीज दोस्तों, हर एक चीज डिपेंड कर, करेगी फैक्ट और सर्कमस्टांसेस पे, केस टू केस बेसिस पे। I know this is a diplomatic answer, आप डेफिनेटली सोच रहे होंगे तो डिप्लोमेटिक आंसर है, बट हाँ आप ठीक कर सकते हो दोस्तों। आप आपके थ्री बी में अगर ऐसे कुछ गलतियां हुई है तो आप मैनुअली फाइल करके इस ऑर्डर के तहत ठीक कर सकते हो। बट अगर कोई Circular कॉन्ट्रेरी होता है तो दोस्तों ऐसे काफी केस लॉज है वो Circular डिपार्टमेंटल अथॉरिटीज पे तो बाइंडिंग होता है, कोर्ट ऑफ लॉ पे नहीं होता है। इसलिए हाई कोर्ट ने ये डिसीजन दिया क्योंकि हाई कोर्ट पे बाइंडिंग नहीं था, बट आपके जो असेसिंग ऑफिसर है वो शायद आपको अलाउ नहीं करेंगे GSTR 3B को रेक्टिफाई करने के लिए जिस वे में Delhi high court ने आपको बोला है। लेकिन अगर आप ये केस लड़ते हैं, आगे तक आप फाइट करते हैं, कोर्ट तक जाते हैं, क्योंकि कोर्ट पे तो ये Circular बाइंडिंग है नहीं, तो डेफिनेटली आपको उस चीज में आपके फेवर में ये डिसीजन आ सकते हैं दोस्तों। और let's see आगे गवर्नमेंट का क्या टर्न रहता है इस पर्टिकुलर जजमेंट के आने के बाद, वो तो हमें कुछ दिनों बाद ही क्लियर होगा अगर गवर्नमेंट कुछ एक चीज लाती है तो। साथ में इसमें पिटिशनर की एक और कंटेंशन थी कि जो form C S, G S T R 3B है is not a return in place of form G S T R 3, एक ये भी कंटेंशन थी। हालांकि high court, Delhi high court इस चीज पे साइलेंट था, उन्होंने इस पे, इस पे फिलहाल कोई डिसीजन उन्होंने दिया नहीं, इस पे कुछ उन्होंने और भी किया नहीं। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, अगर कुछ नई जानकारी मिली हो या चीज़ें क्लियर आपको हुई हो तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब करें और दोस्तों कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें अगर आपको अच्छा।